Welcome back to my YouTube channel. तो आप सब कैसे उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे आइडिया शेयर करूँगी जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाले हैं। तो फ्रेंड, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज का पहला टिप्स होने वाला है फ्रेंड, इस तरह से फ़ोन को लेकर के। जैसे कि फ्रेंड, फ़ोन चलाना तो हर किसी को पसंद होता ही है और इसे बच्चे बड़े सब कोई फ़ोन चलाता है। जब कभी हमें जैसे कि हम सोचते हैं कि यहीं हम खाना बनाते जाएँ और फ़ोन में कुछ देखते भी जाएँ तो क्या होता है कि इसे हम किचन में रखते हैं तो ये बार बार गिर जाता है फिसल करके। तो फ्रेंड, इसके लिए आपको क्या करना है, आपको लेनी है यहाँ पे cloth clip और ये देखिए cloth clip को एक दूसरे में इस तरह से आप फंसा लीजिएगा। तो आप cloth clip की सहायता से जो है कि बहुत ही अच्छा स्टैंड बना करके तैयार कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से आपको cloth clip को फंसा लेना है। इसके बाद आप cloth clip के ऊपर इस तरह से फ़ोन को रख दीजिएगा। अब आप जैसे चाहे इसे देख सकते हैं या हिला सकते हैं, बिल्कुल भी गिरने वाला नहीं है फ्रेंड। तो ये फ़ोन ख़राब है इसलिए चालू नहीं हो रहा था, वरना मैं आपको चालू कर करके दिखा देती। इसके बाद आपको अगर ये वाला आइडिया नहीं यूज करना है तो आप इस तरह से भी cloth clip को लगा सकते हैं। ये देखिए फ़ोन में, और फ़ोन को चला सकते हैं, जो भी आपको देखना हो तो देख सकते हैं। अब आपके हाथ भी दर्द नहीं होंगे फ़ोन पकड़े पकड़े, वो आप दूर से भी फ़ोन को देख सकते हैं। जैसे कि कभी बच्चे भी कोई कार्टून वगैरह देखते हैं तो क्या होता है कि वो पास से देखते हैं, जिससे कि आंखें ख़राब होने का डर रहता है। तो आप इस तरह से बना करके यूज कर सकते हैं फ़ोन देखने को। नेक्स्ट आइडिया होने वाला है फ्रेंड, इस तरह से कोल्ड ड्रिंक की बोतल जो होती हैं उनके ढक्कन को लेकर के। तो फ्रेंड, इस तरह के ढक्कन तो जैसे हर किसी के पास पड़े ही रहती हैं। जैसे कि गर्मी का मौसम चल रहा है तो हर कोई कोल्ड ड्रिंक पीना पसंद करता है, तो बोतल के साथ में कुछ ही ढक्कन भी रहते हैं। तो फ्रेंड, इस ढक्कन से आज मैं बहुत ही अच्छा एक ऑर्गेनाइज बना करके तैयार करूँगी, जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा और बिल्कुल ही ज़ीरो कॉस्ट होने वाला है, इसमें एक रुपये भी नहीं लगने वाला है। तो सबसे पहले ये देखिए, यहाँ पे मैंने ढक्कन ले लिए है और तीन ढक्कन को बीच से काट लिया है। इसके बाद आपको लेनी है एक स्टिक, अगर आपके पास इससे मोटी स्टिक हो तो आप वो भी ले सकते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पे ढक्कन ले लिए हैं। अगर हम इन बेकार पड़े हुए ढक्कन से कुछ किचन के लिए बना सकते हैं तो हम ढेर सारे पैसे की बचत कर सकते हैं। तो यहाँ पे ग्लू गन की सहायता से इसे ढक्कन के ऊपर स्टिक को लगा दूँगी। ये देखिए, और ग्लू गन की सहायता से बहुत ही अच्छे से चिपक जाती है। तो यहाँ पे ये देखिए, मैंने स्टिक को चिपका दिया है एक ढक्कन में। अगर आपके पास इससे ज़्यादा बड़ा ढक्कन हो तो आप उसे भी यूज कर सकते हैं इसे चिपकाने के लिए। तो ये देखिए अच्छे से चिपक गया है। इसके बाद एक ढक्कन हमें इसमें ऊपर की साइड चिपकाना है। तो इसमें मैंने ग्लू गन लगा दी है और इस ढक्कन को मैं इसमें चिपका दूंगी स्टिक में। ये देखिए फ्रेंड, तो आपको इस तरह से बना करके तैयार करना है। इसके बाद हम ग्लू गन की सहायता से सारे ढक्कन को चिपका देंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको इनमें से कौन सा आइडिया सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। तो फ्रेंड इसी तरह से मैं तीन ढक्कन इसमें चिपका दूंगी। अगर आपके पास पाँच छः ढक्कन है तो आप इसमें और भी ज़्यादा ढक्कन चिपका सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, एक हमारा छोटा सा ये स्टैंड बन के तैयार हो चुका है। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक डिब्बी ली है और इस डिब्बी को भी मैं ग्लूगन की सहायता से अच्छे से चिपका लूँगी ताकि ये गिरे नहीं। तो ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा ब्रश स्टैंड बनके तैयार हो चुका है। अब जैसे कि हमारे पास ब्रश होते हैं तो हम इसमें इस तरह से रख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, और ये देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप इसे बना करके यूज कर सकते हैं और इसे कहीं भी रख सकते हैं। जैसे कि जब कभी हम ऊपर ब्रश रख देते हैं तो क्या होता है कि हमारे बच्चे जो हैं कि वो नहीं निकाल पाते हैं। तो आप इस तरह से बना करके रख लीजिएगा। नेक्स्ट आइडिया होने वाला है फ्रेंड, इस तरह से ये टोकरी को लेकर के। तो इस तरह की टोकरी जो है कि हर किसी के घर में होती ही होती हैं और हर कोई इन्हें यूज करता है सब्जी रखने के लिए, फल रखने के लिए। तो फ्रेंड आज मैं एक टोकरी से बहुत ही अच्छा प्लेट स्टैंड बना करके दिखाऊंगी जो कि आपके कामों को और भी आसान बनाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे स्टिक लेनी है। तो मेरे पास यहाँ पे स्टिक नहीं थी और ये बेकार थी पेंसिल, ये ठीक से चलती नहीं थी, तो मेरी बेटी इन्हें यूज नहीं करती थी। तो मैंने सोचा कि चलो इसे मैं यूज कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन पेंसिल ले ली हैं और ग्लूगन की सहायता से इसे मैंने इस टोकरी में अच्छे से चिपका लिया है।
और ये बहुत ही अच्छे से चिपक जाती हैं। तो फ्रेंड, जब कभी हम मार्केट प्लेट स्टैंड ख़रीदने जाते हैं तो हमारा जो कि बहुत सारा पैसा खर्च हो जाता है। तो अगर हम इन छोटी छोटी चीज़ों से ही घर में बनाएँगे ऑर्गेनाइज तो हमारे ढेर सारे पैसे की बचत होगी और हम अपना सामान भी रख सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने चार पेंसिल लगा ली हैं। इसके बाद ये अच्छे से चिपक गई थी। तो ये देखिए, आप इसमें इस तरह से जो है कि प्लेट रख सकते हैं। ये देखिए, देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आप बना करके यूज कर सकते हैं। और प्लेट रखने से प्लेट का पानी बहुत ही जल्दी सूख जाएगा और इसमें निशान भी नहीं बनेंगे पानी के। तो फ्रेंड, नेक्स्ट आइडिया होने वाला है इस तरह से कपड़ों को लेकर के, जैसे कि बच्चे हों या बड़े, जब कभी पेन का इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है कि इसकी इंक जो होती है ये कपड़ों में लग जाती है और जब हम कपड़े धुलते हैं तो ये छुटती नहीं है। तो फ्रेंड, इसे छुटाने के लिए आपको लेना है यहाँ पे डिटॉल, और डिटॉल को आप थोड़ा सा इसमें डाल दीजिएगा और इस तरह से आप घिस दीजिएगा। तो आप देखोगे कि मिनटों में जो है कि इंक का निशान छुट गया है और आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी है। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, मैंने थोड़ी ही देर इसे घिसा है और इसमें जितना भी इंक का निशान लगा हुआ था वो सारा निकल गया है। इसके बाद आप इसे पानी से अच्छे से धुल लीजिएगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, अब इसमें निशान नहीं दिख रहे हैं इंक के लगे। तो इस तरह से आप जो है कि इन निशानों को निकाल सकते हैं। आई होप आपको ये आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो इसे ज़रूर एक बार फॉलो कीजिएगा। मैं तो नेक्स्ट आइडिया होने वाला है फ्रेंड, इस तरह से बच्चों की जो ये बेकार पड़ी हुई स्केल होती है तो बच्चे इन्हें यूज नहीं करते हैं और इधर उधर ये पड़ी रहती हैं। तो फ्रेंड, इसी से आज मैं बहुत ही अच्छा एक ऑर्गेनाइज बना करके तैयार करूँगी जो कि आपको बहुत ही पसंद आएगा और आप सोचोगे काश हमें ये पहले पता होता। तो सबसे पहले ये देखिए, यहाँ पे मैंने तीन ढक्कन ले लिए हैं और इसे बीच से काट लिया है। इसके बाद हम ग्लूगन की सहायता से स्केल में इसे चिपका देंगे तीनों ढक्कन को। तो ये देखिए फ्रेंड, ये हमारा एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज बन के तैयार हो चुका है। अब इसका इस्तेमाल किस तरह से करना है तो चलिए मैं वीडियो में दिखाती हूँ। तो इसे चिपकाने के लिए यहाँ पे डबल साइडेड टेप को ले लिया है, ये देखिए।
और इसमें जो एक कागज़ लगा था तो इसे निकाल देंगे। अब आपको जिस भी दीवार में जहाँ भी इसे चिपकाना हो तो आप इस तरह से ये देखिए इसे चिपका सकते हैं। ये बड़ी आसानी से चिपक गया है। इसके बाद बच्चों के जितने भी ये हेयर बैंड होते हैं तो आप इसमें इस तरह से रख सकते हैं, क्योंकि बच्चे बार बार मांगते हैं और हमें देना पड़ता है तो आप इस तरह से यूज़ कर सकते हैं बना करके।